इंटर में अभी भी बहुत सारे छात्र जो है अपना एडमिशन नहीं करा पाए हैं, किन्हीं का तो सूची में नाम ही नहीं आया, यानी कि तृतीय चयन सूची में भी उनका नाम नहीं आ पाया है। कोई तो आवेदन ही नहीं किया गया था, यानी कि ofss पर जब ऑनलाइन आवेदन हो रहा था इंटर एडमिशन के लिए तो वो भी जो है आवेदन नहीं कर पाए थे। तो उन सभी छात्र छात्राओं के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है, क्योंकि बिहार बोर्ड ने spot admission जो है वो चालू कर दिया है। कल से ही चालू होने वाला है। किस प्रकार यहाँ पर एडमिशन लिया जाएगा, क्या प्रोसेस रहेगा, क्या क्या आपको करना पड़ेगा, सब कुछ आपको पूरी जानकारी देने वाले हैं इस वीडियो में। तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखते रहिए। जब आप इनके Official website पर आएंगे O F S S Bihar dot in, इस वेबसाइट पर आने के बाद थोड़ा सा आपको यहाँ पर नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको एक सूचना यहाँ पर जो है अपलोड किया गया है ofss की वेबसाइट पर, जो कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं कि वो उन्हीं स्टूडेंट हैं यानी कि जिनका तृतीय चयन सूची में नाम नहीं आया है या छूट गए थे, जिन्होंने आवेदन ही नहीं किया था एडमिशन के लिए। तो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको एक पीडीएफ मिलेगा, इसको आपको यहाँ पर जो है डाउनलोड कर लेना, ठीक है। तो यहाँ पर हमने पहले से ही डाउनलोड कर रखा है, तो चलिए यहाँ पर आपको हम दिखाते हैं। इस टाइप से यहाँ पे देख पा रहे हैं खुल करके आ जाएगा आपका यहाँ पर ये वाला पीडीएफ, आपको इस तरीके से डाउनलोड कर लेना है। देख पा रहे इस तरीके से यहाँ पर जो पूरी आपको जानकारी देखने को मिल जाएगी। देख पा रहे हैं यहाँ पर देखिए साफ साफ बताया, मैं आपको दिखा पा रहा हूँ। यहाँ पर देखेंगे बताया जा रहा है कि वैसे आवेदकों के लिए जिनका तृतीय चयन सूची में यानी कि थर्ड सिलेक्शन लिस्ट में यहाँ देखिए नाम नहीं हुआ है, तो वे छात्र जो है spot admission ले सकते हैं। उनकी यहाँ पर पूरी जानकारी दी गई है। कब से spot admission शुरू होने वाला है, तो दिनांक 10/9/2020 को देख पा रहे हैं कि ofss के पोर्टल को जो है खोल दिया जाएगा। तो कल से चालू होने वाला है spot admission, उनको लेकर के यहाँ पर पूरी जानकारी दी गई है। देख पा रहे हैं इस वेबसाइट पर यहाँ पर जो है अपलोड कर दिया जाएगा। देख पा रहे हैं उनके बाद यहाँ पर spot admission कब से कब तक चलेगा, 11/9/2020 से लेकर के 13/9/2020 तक यहाँ पर जो है स्पॉट नामांकन होने वाला है। और यहाँ पर देखिए किस प्रकार आपको यहाँ पर spot admission लेना है। सबसे पहला स्टेप यहाँ पर बताया गया है कि वे जिस संस्थान में नामांकन लेना चाहते हैं उसके संबंध में सर्वप्रथम ofss पोर्टल पर जाकर उस संस्था यानी कि संकाय की रिक्त सीटों की संख्या देख लेंगे। यानी कि अभी भी बहुत सारे स्कूल कॉलेज ऐसे हैं जिनमें नामांकन लेने के बाद भी जो है सीट खाली है, तो उनका आपको यहाँ पर जो है लिस्ट देख लेना है। ofss के वेबसाइट पर जो है कल अपलोड हो जाएगा, तो उनका लिस्ट को देख करके आपको चुन लेना है कि किस कॉलेज में आप नामांकन कराना चाहते हैं। लिस्ट को डाउनलोड करने के बाद आप प्रिंट आउट इनका निकलवा लेंगे। उनके बाद आपको दूसरा स्टेप ये है कि आपको क्या करना होगा, ofss के पोर्टल पर जो है इंटीमेशन लेटर को डाउनलोड करना होगा। बारकोड नंबर डाल करके यानी कि रेफरेंस नंबर आपको डालना होगा, मोबाइल नंबर डाल करके भी आप जो है उनका वहां पर इंटीमेशन लेटर का प्रिंट आउट यानी कि आवेदन पत्र जो उनका डाउनलोड कर लेंगे। तीसरा स्टेप यह है, इन सभी को डाउनलोड करने के बाद आपको यहाँ पर बताया गया कि नामांकन हेतु फॉर्म जमा करना चाहते हैं उनकी हस्ताक्षर यानी कि प्रति यानी कि फोटोकॉपी संस्थानों में दिनांक ग्यारह नौ दो हज़ार बीस से लेकर के तेरह नौ दो हज़ार बीस तक आपको जमा करना होगा। जिस भी कॉलेज में लेंगे उनका आपको लिस्ट में नाम देख लेना, उनको अंडरलाइन भी कर देना है, उनका फोटोकॉपी निकालना है, इंटीमेशन लेटर को डाउनलोड करना है। जहां एडमिशन लेंगे उसी संस्था में आपको जाकर के ग्यारह नौ दो हज़ार बीस से लेकर के तेरह नौ दो हज़ार बीस तक जो है आप spot admission के लिए अप्लाई कर सकते हैं। उनके बाद आपका क्या होगा, आवेदन जमा करने के पश्चात जो है आपको यहाँ पर एक सूची जारी किया जाएगा चौदह नौ दो हज़ार बीस को, यहाँ पर प्रकाशित कर दिया जाएगा ofss के वेबसाइट पर। उनके बाद यहाँ पर बताया गया कि उनके पश्चात जिस संस्था में उनका नामांकन हेतु चयन होगा, यानी कि उतना लिस्ट में जिस कॉलेज में होगा, तो उनका जो है पंद्रह नौ दो हज़ार बीस से लेकर के अठारह नौ दो हज़ार बीस के बीच जा कर के नामांकन लेना होगा। तो ठीक है, यानी कि प्रोसेस ये है कि सबसे पहले आपको चुनना है लिस्ट में कौन कॉलेज में नामांकन लेंगे, इंटीमेशन लेटर को डाउनलोड करेंगे, उनके बाद ग्यारह नौ दो हज़ार बीस से लेकर के तेरह नौ दो हज़ार बीस तक आपको उस संस्था में जाकर के उस कॉलेज में आपको सारा फॉर्म को जमा कर देना है। उनके बाद यहाँ पर दिनांक जो है वो यानी कि लिस्ट जारी करेगा चौदह नौ दो हज़ार बीस को। फिर उनके बाद जब लिस्ट में आपका नाम आ जाएगा, इस कॉलेज में नामांकन हुआ है, तो आपको पंद्रह नौ दो हज़ार बीस से लेकर अठारह नौ दो हज़ार बीस में जाकर के उस कॉलेज में आपको नामांकन लेना होगा। लेकिन इसके साथ साथ आपको यहाँ पर जो कोई भी शुल्क नहीं लिया जाएगा, देख पा रहे कि साफ साफ बताया गया है ऐसे आवेदकों को पुनः कोई आवेदन शुल्क देने की आवश्यकता नहीं है। तो आपको यहाँ पर कोई भी शुल्क नहीं लगने वाला है। तो आप 15 से लेकर के 18 तक के बीच में आपको कॉलेज में जाकर के जो है एडमिशन लेना होगा लिस्ट में नाम आने के बाद। तो ये तो था जिनका थर्ड मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आया है। साथ ही साथ वैसे स्टूडेंट जिन्होंने ofss के पोर्टल पर जो है फॉर्म ही नहीं भरा था एडमिशन के लिए, तो वो भी छात्र जो है spot admission ले सकते हैं। तो उनके लिए आपको यहाँ पर जो है मैट्रिक का, यानी कि जब आपने मैट्रिक किया था उनका roll number, roll code, इस टाइप से यहाँ पर दिया जाएगा। चाहे आप मैट्रिक 2019 में किए हैं या 20 में पास हुए हैं, तो इस टाइप के लिए आप जो है spot admission ले सकते हैं। तो उनके लिए जो है ऑनलाइन आपको यहाँ पर जो है फॉर्म भरना होगा ofss के Official website पर, वो भी यहाँ पर जो है जारी कर दिया जाएगा। इस टाइप से यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं, यहाँ पर पूरी जानकारी दी गई है। अगर आप इस पीडीएफ को अच्छे तरीके से पूरी जानकारी के साथ पढ़ना चाहते हैं तो हमारे Telegram में जाकर के आप इनको डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। Telegram का लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, या फिर आप Telegram app पर सर्च करेंगे India Study Learn तो आपको ये वाला पीडीएफ जो है मिल जाएगा। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। ऐसे बिहार बोर्ड से रिलेटेड डेली update पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, बेल आइकन के घंटे को बजा के रखें। मिलते हैं दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।